सांप, बिच्छू या कुत्ते के काटने पर तुरंत ही डॉक्टर के पास जाने की सलाह दी जाती है। लेकिन मध्य प्रदेश के उज्जैन के नीलगंगा इलाके में रहने वाला एक शख्स खुद को विष पुरुष बताता है। उसका दावा है कि वह खून चूस कर सांप और बिच्छू, यहाँ तक कि कुत्ते के काटने का भी जहर निकाल देता है। इलाज का दावा करने से पहले वह काटी गई जगह पर ब्लेड से कट लगाता है और फिर खून को जहर का नाम देकर चूसता है। विष्णु प्रसाद के घर पर रोजाना जहर निकालने वालों की भीड़ लगी रहती है। लोग लंबी लंबी कतार में खड़े या बैठे रहते हैं। इस बारे में पूछने पर विष्णु ने बताया कि 20 साल से वह इसी तरह से लोगों का इलाज कर रहा है। उसके पहले इस काम को उसके पिता किया करते थे। विष्णु का दावा है कि जानवर के काटने पर वो अपने मुंह से जहर चूस कर निकाल देता है, उसे भगवान का आशीर्वाद प्राप्त है। विष्णु से इलाज कराने वाले आसपास के शहरों से नहीं बल्कि दूसरे राज्यों तक से लोग आते हैं। विष्णु अपने यहाँ एक रजिस्टर भी रखते हैं, उसमें मरीज का नाम, पते की डिटेल रखी जाती है। हाल ही में विष्णु से इलाज कराने गुजरात के मोरावी से बारह लोग आए थे और सभी को एक ही दिन में कुत्ते ने काटा था। इनमें कुछ छोटे बच्चे भी शामिल थे। कुत्ते ने एक बच्चे के मुंह पर काटा था। विष्णु ने एक युवक के गाल पर ब्लेड चलाकर खून निकाला और उसे चूसने लगा। उसने यह भी दावा किया है कि उसके खून चूसने के बाद एंटी रेबीज वैक्सीन लगवाने की भी जरूरत नहीं है। इलाज से पहले विष्णु ने अपने घर के सामने टीन शेड के नीचे भैरव मंदिर में 20 मिनट तक पूजा की और फिर कंडे जलाकर उसमें तेल और पतासे का भोग लगाया। विष्णु ने बताया कि लोगों के इलाज से पहले वह पूजा करता है, इसमें उसमें शक्ति आ जाती है। सबसे ज़्यादा मरीज कुत्ते के काटने पर आते हैं और उनसे सौ रुपये की फीस ली जाती है। तो वहीं इस बारे में पूछने पर सिविल हॉस्पिटल के डॉक्टर जितेंद्र शर्मा ने इस दावे को अंधविश्वास बताया। उन्होंने कहा कि चाहे कोई भी जानवर काटे, प्राथमिक तौर पर इलाज कराकर जो लोग आते हैं तो उनके घाव की कंडीशन गंभीर नहीं होती। इसके लिए सिर्फ आपको साफ पानी से घाव को धोना है, घाव को ओपन रखें, एंटीसेप्टिक क्रीम लगा सकते हैं। ब्लेड से काटना गलत है और ये एक तरह से पूरी तरह से अंधविश्वास है।